जय माता दी दर्शकों, मैं ज्योति शर्मा हार्दिक अभिनंदन करती हूं आप सभी का हमारे बेहद विशेष कार्यक्रम नवरात्र पूजन विधि में। आज shardiye navratri का पांचवा दिन है, यानी माँ SKANDMATA का दिन। कैसा है माँ SKANDMata का स्वरूप, कैसे करें माँ की पूजा अर्चना, कैसे माँ को प्रसन्न किया जाए, आज इस विषय पर चर्चा करेंगे। और इस विषय पर तमाम जानकारी के लिए इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आचार्य नवीन कौशिक जी। चलिए सबसे पहले मिलकर आचार्य जी का स्वागत करेंगे। आचार्य जी, बहुत स्वागत करूंगे कार्यक्रम में आपका।
धन्यवाद। जय माता की।
आचार्य जी, आज shardiye navratri का पांचवा दिन यानी माँ SKANDMata का दिन है, तो आज के दिन अगर माँ के स्वरूप का सर्वप्रथम हम आप वर्णन करें तो मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं।
जैसा कि पौराणिक कथाओं के अनुसार हम लोगों ने ये सुना है और पढ़ा है कि देवासुर संग्राम के पंचम दिवस देवों के सेनापति भगवान कार्तिकेय, भगवान कार्तिकेय को ही स्कंद कुमार कहा जाता है और देवों के जो सेनापति रहे यानी कि भगवान स्कंद जो रहे, भगवान कार्तिकेय जो रहे, स्कंद भगवान की माता का पूजन पंचम दिवस किया जाता है। भगवान स्कंद की माता होने के नाते, भगवान स्कंद की माता होने की वजह से ही SKANDMata देवी का नाम पड़ा है, वहीं से यह नाम विख्यात हुआ है।
जी।
और आज के दिन हम SKANDMata की पूजा करते हैं। SKANDMata की पूजा करते हैं। यह सूर्य की अधिष्ठात्री देवी है, अर्थात जिस भी व्यक्ति को अपने जीवन में एकाग्रता में समस्या आती है, ऐसे व्यक्ति को SKANDMata की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें SKANDMata के स्वरूप की, बहुत ही भव्य, बहुत ही शुभ्र, बहुत ही सुंदर स्वरूप है। जैसा कि आप और हम लोग चित्र में भी देखते हैं, दाएं हाथ में भगवान कार्तिकेय को गोद में लिए हुए हैं, भगवान स्कंद को गोद में लिए हुए हैं, इसीलिए इनका नाम SKANDMata है। इसके बाद बाएं हाथ की दोनों भुजाओं में कमल का पुष्प लिया है और एक हाथ से भक्तों को आशीर्वाद देती हैं। माता का स्वरूप बहुत ही भव्य है। माता का वाहन सिंह है। आज के दिन भी माता सिंह पर विराजमान होती है और दुष्टों का संहार करने के बाद जो लोग सेनापति का काम करते हैं, जो लोग किसी तरीके का लीडरशिप का काम करते हैं, उनके लिए बहुत ही शुभ, बहुत ही अच्छा समय पंचम दिवस यानी कि SKANDMata का दिवस, अर्थात SKANDMata की पूजा शास्त्रों में विधान सहित कही गई है। इसके साथ ही साथ हम SKANDMata के स्वरूप के साथ साथ हम SKANDMata के अन्य विवरण को भी समझते हैं। SKANDMata सूर्य की अधिष्ठात्री देवी हैं और जिन व्यक्तियों को, जिन विद्यार्थियों को एकाग्र होने में, ध्यान केंद्रित करने में, पढ़ाई में या फिर किसी भी विषय को याद रखने में समस्या होती है या किसी को अपनी बात कहने में समस्या होती है, उनको SKANDMata की पूजा करनी चाहिए। यहाँ पर व्यक्ति या फिर कोई भी साधक अगर SKANDMata की पूजा करता है तो वह अपने चित्त को एकाग्र करते हुए और ध्यान मुद्रा में सफलता की दिशा में तेज गति से आगे बढ़ता है। इसके साथ साथ SKANDMata क्योंकि कार्तिकेय की माता हैं और यहाँ पर बाल स्वरूप कार्तिकेय को अपनी गोद में लिए हुए हैं, ऐसी परिस्थिति में माता ऐसे लोगों को विशेष आशीर्वचन देती हैं, ऐसे लोगों को विशेष रूप से आशीर्वाद देती हैं जो निसंतान हैं। अर्थात जिस व्यक्ति को संतान प्राप्ति नहीं हुई है उनको विशेष रूप से SKANDMata की पूजा अर्चना करनी चाहिए। आज के दिन माता बहुत ही सौम्य स्वभाव की होती हैं और साधकों को, जातकों को, पूजा करने वाले हर एक व्यक्ति को अपना प्रत्यक्ष आशीर्वाद देती हैं, पूरी कृपा उनके ऊपर करती हैं। तो ऐसी माता का हमें आज के दिन पूजन करना चाहिए। बहुत ही अच्छे तरीके से, अच्छे तरीके का अर्थ है कि हमें बहुत ही प्रेम भाव से उनको फूल, पुष्प इत्यादि अर्पण करना चाहिए।
बिल्कुल दर्शकों, आज के दिन माँ ने भगवान स्कंद को गोद में लिया है और माँ आशीर्वाद देती है कि आपकी झोलियां भी खुशियों से भरी रहे। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है तो माँ SKANDMata की पूजा पूरे श्रद्धा भाव के साथ करें और फिर देखें कि किस तरह से माँ, जिस तरह से माँ दुष्टों का संहार करती है, उसी तरह से माँ आपके दुखों का भी संहार कर लेगी। बस आपको सच्चे मन से, सच्ची भावना के साथ, सच्ची श्रद्धा के साथ माँ के आगे झुकना है, नतमस्तक होना है और अपनी मनोकामना को पूर्ण करवाने के लिए आपको माँ को मनाना है। आचार्य जी, आगे अगर बात की जाए माँ SKANDMata की पूजा विधि के बारे में, तो मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं।
भगवान SKANDMata की अगर हम बात करें तो उनकी पूजा के लिए हमें, जैसा कि हमने नवरात्र के अन्य दिनों पर अपनी पूजा विधि को रखा है, उसी ही को कंटिन्यू करते हुए हमें विशेष क्या करना है। आज के दिन हमारा आसन या तो कंबल का होना चाहिए, ऊनी किसी वस्त्र का होना चाहिए या फिर कुशा का आसन होना चाहिए। क्योंकि जब हमें एकाग्र होना है तो हमें सुखासन पर नहीं बैठना होता है। अगर हम सुखासन पर बैठेंगे तो निद्रा आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। ऐसी परिस्थिति में कुशा का या फिर ऊनी कोई आसन हमें बिछाना चाहिए। किसी ऐसे आसन पर बैठने के बाद माता को हमें तिलक करना चाहिए।
श्रृंगार इत्यादि चढ़ाना चाहिए। उसके उपरांत माता को विशेषतः रोली का सहस्त्रार्चन करना चाहिए। यदि रोली का सहस्त्रार्चन करते हैं तो उससे माता बहुत ही प्रसन्न होती हैं और आपको मनोवांछित फल प्रदान करती है। अगर हम बात पुष्प की करें तो माता को कमल का पुष्प चढ़ाना चाहिए। माता कमल के पुष्प पर विराजमान हैं, इसीलिए उनका एक नाम पद्मासना भी कहा जाता है। और माता का रंग जो है वो बहुत ही शुभ्र है, बहुत ही गौर वर्ण है। गौर वर्ण मतलब अर्थात गोरा रंग है, इसलिए उनको गौरी के रूप में भी जाना जाता है। माता का ही एक नाम पार्वती भी है। पर्वतराज हिमालय की पुत्री होने की वजह से उनका नाम पार्वती भी कहा गया है। पर्वत की पुत्री इति पार्वती। यदि हम आज के दिन कुशा के आसन पर बैठकर माता का सहस्त्रार्चन करें, रोली से उनका पूजन करें, उसके उपरांत हम कमल का पुष्प चढ़ाएं। यदि कमल का पुष्प उपलब्ध न हो तो उस परिस्थिति में हम गुलाब का भी पुष्प चढ़ा सकते हैं। विशेष क्या करना है, हम अगर संभव है तो हम सौ फूल सौ फूल गुलाब के ले लें। यदि गुलाब के नहीं मिल सकते हैं तो फिर हम गेंदे के पुष्प ले लें और एक बर्तन में, एक कटोरी में हम रोली लें, थोड़े चावल लें और एक एक पुष्प माता को अपनी इच्छा, अपनी मनोकामना बोलते हुए, माता का मंत्र बोलते हुए हमें उनको अर्पण करना है। निम्नलिखित मंत्र जो कि नीचे आपको दिख रहा है, इस मंत्र को पढ़ते हुए आपको माता को यह पुष्प चढ़ाना है और यह पुष्प चढ़ाने के बाद उनकी आरती करनी है। हाँ, आज के दिन विशेष रूप से सिर्फ कपूर की ही आरती करें, बजाय घी की बत्ती के या घी के किसी दीपक के बजाय आप सिर्फ कपूर की आरती करें तो आज के दिन माता विशेष आपके ऊपर कृपा करती हैं। आज किसी भी प्रकार का रक्त फल यानी कि लाल रंग का फल आपको अर्पित करना चाहिए। यदि यह फल अनार हो तो और भी उत्तम रहता है। इस प्रकार से यदि आप विधि विधान से माता की पूजा करते हैं तो यकीनन आपकी जिंदगी में बहुत सारे कष्ट खत्म हो जाएंगे। जिन लोगों को एकाग्रता की समस्या है उनकी ये समस्या खत्म हो जाएगी। जिन बच्चों को पढ़ाई में अपनी वस्तुएं, अपनी पढ़ाई, अपने लेसन्स, अपनी शिक्षा को याद कर पाने में स्मरण शक्ति कमजोर महसूस होती है, ऐसे बच्चों को विशेषतः SKANDMata की पूजा करनी चाहिए। इसके उपरांत जिन जातकों को, जिन साधकों को संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, उनको विशेष रूप से SKANDMATA की पूजा करनी चाहिए। यदि हम SKANDMata की पूजा करते हैं तो यकीनन SKANDMata के आशीर्वाद से हमें संतान की भी प्राप्ति होती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जी।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, SKANDMata की कृपा आप सब पर बनी रहे और कैसे माँ को आप प्रसन्न करें, लगातार इस विषय पर हम चर्चा कर रहे हैं। चलिए अब आगे जानते हैं कि आज के दिन यानी नवरात्र के पांचवें दिन कौन सी राशि के जातक के लिए बेहद शुभ है। जी आचार्य जी, आपसे जानना चाहूंगी।
राशि चक्र में अगर हम देखते हैं तो पंचम राशि होती है सिंह, और जैसा कि अभी हमने इस विषय में सुना भी है कि सूर्य की अधिष्ठात्री देवी हैं। अधिष्ठात्री का मतलब होता है जिस पर उनका आधिपत्य है, जिस पर उनका होल्ड है, जिस पर उनकी विशेष कृपा है। और राशि चक्र में अगर हम आते हैं तो पंचम राशि सिंह और सिंह राशि का स्वामी सूर्य, इसलिए सिंह राशि वालों को विशेषतः सिंह राशि वालों को विशेषतः SKANDMata की पूजा करनी चाहिए। सिंह राशि वाले यदि SKANDMata की पूजा करते हैं तो उस परिस्थिति में उन्हें अपने जीवन के ऐसे लक्ष्य जो वो प्राप्त नहीं कर पा रहे थे, जिसमें बहुत ज्यादा गति अवरोध देखने को मिल रहा था, वो गति अवरोध अब समाप्त हो जाएगा और हमें SKANDMata की कृपा से आने वाली अड़चने हमारी समाप्त हो जाएंगी, सफलता अब हमें प्राप्त होगी। इसके साथ साथ जिन जातकों को या जिनकी कुंडली में सूर्य अच्छी स्थिति में नहीं है, उनको भी विशेषतः विशेषतः SKANDMata की पूजा करनी चाहिए। यदि आपकी कुंडली में संतान रिलेटेड समस्या है, संतान संबंधित समस्या है और आपकी कुंडली के पांचवें घर में सूर्य अच्छी स्थिति में नहीं है, तो ऐसी स्थिति में माता को एक नारियल लाल चुन्नी लपेट करके आज के दिन अतिरिक्त जो कलश पर स्थापित है उसके अतिरिक्त आपको अर्पण करना चाहिए। माता बहुत ही प्रसन्न होती हैं और आपको संतान प्राप्ति का आशीर्वाद देती हैं। जिन लोगों के घर में पुत्र नहीं है, जिन लोगों के घर में पुत्र नहीं है, उनको विशेषतः आज पूजा करनी चाहिए। SKANDMata की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए, उनको एक नारियल लेना चाहिए और नारियल के साथ कुछ कच्चे चावल लेने चाहिए, लगभग 100 ग्राम के आसपास कच्चे चावल लेने चाहिए और लगभग 100 फूल, सहस्त्रार्चन हम जिसको कहते हैं, 100 पुष्प लेने चाहिए। यदि 100 पुष्प हम कमल के ले सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं ले सकते हैं तो फिर हम गुलाब का फूल लें। यदि गुलाब का पुष्प भी उपलब्ध न हो तो ऐसी परिस्थिति में हम गेंदे का पुष्प लें और वह पुष्प हमें अपनी मनोकामना बोलते हुए अपनी मनोकामना बोलते हुए देवी को रोली चावल लगा करके अर्पित करना चाहिए। अर्पित करने के बाद कुछ दक्षिणा अर्पित करनी चाहिए। उसके साथ साथ कुछ फल, और उसमें भी यदि हमारे पास अनार का फल हो तो वह हमें अर्पित करना चाहिए। उसके बाद सुगंधित द्रव्य जिसको हम इत्र मानते हैं, इत्र हमें चढ़ाना चाहिए। इत्र चढ़ाने के बाद हमें एक मीठा पान देवी को अर्पित करना चाहिए और देवी को मीठा पान अर्पित करना चाहिए। जैसा कि हम अन्यत्र पूजा में भी देखते हैं कि नैवेद्य के बाद यानी कि मिष्ठान भोग लगाने के बाद में हम ऋतुफल चढ़ाते हैं और ऋतुफल के बाद हम पान का बीड़ा चढ़ाते हैं। मुख वासनार्थे अर्थात मुख की शुद्धि के लिए माउथ फ्रेशनर अगर हम आज के भाषा में कहते हैं, माउथ फ्रेशनर के तौर पर हमें माता को मीठा पान चढ़ाना चाहिए और मीठा पान चढ़ाने के बाद देवी से क्षमा मांगनी चाहिए। यदि हम हम देवी अपराध क्षमा स्तोत्र का पाठ करते हैं तो निसंदेह हमें देवी से कृपा प्राप्ति होती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो पुत्र प्राप्ति के लिए हमें इस प्रकार से देवी की उपासना करनी चाहिए। ऐसा करने से हमें निसंदेह पुत्र प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ यदि हमारे घर में संतान हमारा कहना नहीं मानती है तो ऐसी परिस्थिति में भी हमें SKANDMata की पूजा करनी चाहिए।
आचार्य जी, जैसा कि आपने कहा कि शिक्षा के लिए पूजा करें, संतान सुख की प्राप्ति के लिए पूजा करें, तो शिक्षा के लिए जो बच्चे, जो स्टूडेंट, जो विद्यार्थी पूजा करेंगे, क्या वो व्रत भी रखें, ये आपसे जानना चाहूंगी।
बिल्कुल, यदि हम छोटे बच्चों की बात करें तो छोटे बच्चों को देवी की पूजा करनी चाहिए, देवी का अर्चन करना चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए, लेकिन किसी भी प्रकार के व्रत से बचना चाहिए। कारण यह है, यदि हम व्रत करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में बच्चों का मन एकाग्र नहीं हो पाता है, इंद्रियां बलिष्ठ नहीं होती हैं, और जब इंद्रियां बलिष्ठ होती हैं तब ही हम किसी एक विषय पर एकाग्र कर पाते हैं। देवी की पूजा में भी हमारा मन तभी लगता है जब हमारी इंद्रियां वश में हो। छोटे बच्चों से मेरा व्यक्तिगत अनुरोध है कि उन्हें व्रत से बचना चाहिए, लेकिन यदि हम स्वस्थ हैं और हम लगभग 17-18 साल से ऊपर हैं और हमारे हृदय में इच्छा है तो हमें व्रत करना चाहिए। देवी अपने बच्चों से कभी भी व्रत की इच्छा नहीं करते हैं। बच्चे हों या बड़े हों, माता के प्रति प्रेमवश व्रत करते हैं, लेकिन देवी बिना व्रत के भी आपके ऊपर प्रसन्न होती हैं और आपको बहुत अच्छा आशीर्वचन देती हैं। लेकिन यदि व्रत करके हम अपनी इंद्रियों को, यानी कि हम कंसंट्रेट कर सकते हैं, यदि हम खुश रह सकते हैं और हमें भूख से परेशानी न होती हो, तो यकीनन हमें उपवास करना चाहिए। देवी का उपवास का जो अर्थ है वह सिर्फ अपनी इंद्रियों के उपवास का है, न कि उदर के उपवास का। उपवास इंद्रियों का होना चाहिए, उदर का उपवास नहीं होना चाहिए। लेकिन यदि छोटे बच्चे प्रेमवश यह व्रत कर भी लें तो उस परिस्थिति में उनकी माताओं की यह जिम्मेदारी है कि उनके खाने पीने का विशेष ध्यान रखें और उनको किसी भी प्रकार का कष्ट न हो, इस बात का ध्यान रखें। और हमें यह व्रत करना चाहिए, इसमें कोई संदेह नहीं है। शास्त्र हमें कहता है उपवास के लिए और हमें उपवास करना चाहिए। जी
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, कई बार हमारे मन में ये भाव होता है कि हम माँ की पूजा अर्चना कर रहे हैं तो क्या हम माँ का व्रत भी रख सकते हैं? अगर आपकी इतनी क्षमता है कि आप माँ का व्रत रख सकें तो माँ का व्रत ज़रूर रखें, लेकिन अगर आप माँ का व्रत नहीं रख सकते हैं तो बस मन में सच्चा भाव रखें, माँ की पूजा करें, सच्चे मन से माँ को ध्याएं, माँ आपकी मनोकामनाएं ज़रूर पूरी करेंगे। आचार्य जी, जाते जाते एक छोटा सा सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी। अगर नवरात्र के नौ दिनों की बात की जाए तो नौ दिनों में देवियों की पूजा की जाती है, तो नवरात्र के ये नौ दिन हमें क्या-क्या शिक्षा देते हैं उसके बारे में जानना चाहूँगी।
नवरात्र में देवी के नौ अलग-अलग स्वरूप का विवरण है और अलग-अलग स्वरूप में अलग-अलग प्रकार की शिक्षा, अलग-अलग प्रकार का ज्ञान और अलग-अलग प्रकार की कृपा देवी हम पर बरसाती हैं। सिर्फ फर्क इतना है हम कितना ध्यान से, कितनी निष्ठा से, कितनी श्रद्धा से उनका पूजन करते हैं, कितनी श्रद्धा से हम उनको मानते हैं। जितनी श्रद्धा से हम उनका उनको मानते हैं उतनी ही श्रद्धा से देवी भी हम पर कृपा करती हैं। नवरात्र हमें शिक्षा देते हैं कि किस क्रम में हमें अपने जीवन शैली को चलाना चाहिए। जैसा कि हम पौराणिक कथाओं में सुनते आए हैं कि जब युद्ध हुआ था राम और रावण में, युद्ध में विजय प्राप्त करने के बाद श्री राम जी ने भी देवी को अपने भाव समर्पित करने के लिए, उनका धन्यवाद करने के लिए देवी की उपासना का आयोजन किया था। और जब युद्ध शुरू हुआ था उससे पहले देवी से कृपा प्राप्ति के लिए अनुरोध किया था, उनकी उपासना की थी और युद्ध समाप्त होने के बाद देवी को धन्यवाद स्वरूप पूजा का आयोजन किया था। इसी प्रकार से हमें भी नौ दिन अलग-अलग स्वरूप में देवी की पूजा करनी चाहिए। अलग-अलग स्वरूप में देवी हमें अलग-अलग शिक्षा देती हैं और उन सब शिक्षाओं को हमें ग्रहण करना चाहिए। ग्रहण करने के साथ-साथ देवी को धन्यवाद अर्पित करना चाहिए और उनसे उनकी कृपा प्राप्ति की भिक्षा हमें मांगनी चाहिए। उनसे हमें ऐसी प्रार्थना करनी चाहिए कि हम पर कृपा करें।
जी तो बिल्कुल दर्शकों, नवरात्र के ये नौ दिन आपके जीवन में खुशियां लेकर आए, माँ आपकी झोली खुशियों से भर दे। तो आचार्य जी आप आए, माँ SKANDMATA का इतना खूबसूरत वर्णन किया, इसके साथ ही हमें बताया कि किस तरह से माँ SKANDMata की पूजा अर्चना की जाए, किस तरह से माँ को मनाया जाए। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। जय माता की।
जी तो बिल्कुल दर्शकों, माँ SKANDMata की कृपा आप सब पर बनी रहे, आपकी झोली खुशियों से भर जाए, इसी मंगल कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।
santvani, दुख दाहनी सुखदायिनी।